नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले सूचना है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की। कल सुनवाई थी सुप्रीम कोर्ट में, शिक्षा मित्रों ने चैलेंज किया था डिवीजन बेंच को और उनकी कोशिश थी कि इस भर्ती में स्टे मिल जाए, लेकिन इस भर्ती में कोई स्टे सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दिया। सुप्रीम कोर्ट शिक्षा मित्रों के, के जो दलील हैं उससे संतुष्टि ही नहीं हुई। लिखा है यहाँ पर कि उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बृहस्पतिवार को पहले हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ कोई अंतरिम राहत देने से इनकार कर दिया था। बाद में कई याचिकाकर्ताओं की तरफ से पेश वरिष्ठ वकीलों की आपत्ति जताने और अपनी बात सुने जाने का आग्रह किए जाने के बाद शीर्ष अदालत ने दोबारा सुनवाई चालू करते हुए यूपी सरकार को नोटिस जारी किया है। Justice U U Lalit, justice Mohan M Shantanagoudar और जस्टिस विनीत शरण की पीठ ने पीठ के सामने एक याचिकाकर्ता की ओर से वरिष्ठ वकील मुकुल रोहतगी ने दलीलों की शुरुआत की। उनका कहना था कि परीक्षा होने के बाद कटाव में बदलाव नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि हाईकोर्ट की एकल पीठ का आदेश उनके मुवक्किल के पक्ष में था, लेकिन खंडपीठ ने उनके खिलाफ निर्णय दिया। उन्होंने कहा कि कटाव बदले जाने के कारण बहुत सारे शिक्षा मित्र अभ्यर्थी अयोग्य घोषित हो गए हैं। उन्होंने तर्क दिया कि शिक्षा मित्रों का वेतन बेहद कम है और यदि कटाफ को सामान्य वर्ग के लिए पैंतालीस फीसदी व आरक्षित वर्ग के लिए चालीस फीसदी ही रखा जाता तो बहुत सारे शिक्षा मित्रों को अच्छा वेतन पर शिक्षक बनने का मौका मिल सकता था। पीठ ने उनकी दलीलों से प्रभावित नहीं होते हुए मौखिक रूप से कोई भी अंतरिम राहत नहीं दी है और इस पर कोई स्टे नहीं दिया। और नीचे लिखा कि याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश वरिष्ठ वकीलों गोपाल सुब्रमण्यम, राजीव धवन, राकेश द्विवेदी, दुष्यंत दवे समेत कई अन्य वकीलों ने अदालत के सामने अदालत के मामले को स्थगित करने का विरोध किया और इसके बाद पीठ ने इस मामले पर आगे सुनवाई करने का निर्णय लिया। पीठ ने यूपी सरकार की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से पूछा कि मेरिट के नाम पर भारांक और अन्य नियम क्यों बदले गए। मेहता ने कहा कि इस बारे में सरकार से निर्देश लेकर अदालत को जानकारी देंगे। अगली तारीख 14 जुलाई लगा दी गई है और 5 जुलाई तक स्टेट से मांगा है पूरा रिकॉर्ड इस भर्ती का। और दूसरी एक और अच्छी बात है कि यहाँ पर एक वेबसाइट जो है जिससे विद्यार्थी आवेदन कर रहे हैं उसमें सुधार कर दिया गया है। अब वेबसाइट पर एरर नहीं आ रहा है और एक ही दिन में कल छप्पन हजार आवेदन हो गए और कुल लगभग अस्सी हजार आवेदन अब तक हो चुके हैं। इसके बाद में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से संबंधित बहुत सारे मुकदमे हाई कोर्ट इत्यादि में किए गए हैं और अभी कुछ दिन पहले एक एफआईआर हुई है जो आईपीएस अमिताभ ठाकुर है उन्होंने करवाई है भ्रष्टाचार को लेकर के, चूँकि ऐसी शिकायतें मिली थी कि बहुत सारे ऐसे परिवार हैं, बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं, बहुत सारे ऐसे कमरे हैं, परीक्षा केंद्र हैं जहां पर सामूहिक नकल हुई थी। और उसके बाद में ईडब्ल्यूएस यानी कि जो सवर्ण गरीब आरक्षण होता है उसको लेकर के भी केस किया जा रहा है और ओवरलैपिंग को भी लेकर के एक केस किया जा रहा है और उत, गलत उत्तर कुंजी को लेकर के भी आज एक सुनवाई होनी है। आज एक सुनवाई नहीं होनी है, बहुत सारी सुनवाई होनी है। मैंने कल आप लोगों को बताया था एक अमिताभ त्रिपाठी वाला केस था और एक 20 तारीख वाला केस था। दोस्त बहुत सारी याचिकाएं हैं, इन सभी याचिकाओं पर आज सुनवाई होनी है। केवल एक दिन का मौका स्टेट को दिया गया था और देखना कि सरकार क्या जवाब लगाती है। यहाँ पर लिखा है कि लंबे कानूनी विवाद से निकलने के बाद उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती एक बार फिर अदालत की चौखट पर आ खड़ी हुई है। इस बार मामला हमेशा की तरह भर्ती परीक्षा में पूछे गए सवालों के सही उत्तरों के साथ आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को 10% आरक्षण देने का नहीं है। दोनों मुद्दे, दोनों मुद्दों पर अलग-अलग याचिकाएं आ रही हैं। हालांकि सुनवाई तभी होगी जब हाईकोर्ट मामले को अति आवश्यक मानते हुए अर्जेंसी एप्लीकेशन स्वीकार करेगा। ईडब्ल्यूएस और सवालों के गलत जवाब को लेकर के अधिवक्ता सीमांत सिंह कहते हैं कि प्रदेश सरकार 13 अगस्त 2019 को शासनादेश जारी कर ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण देने का निर्णय लिया। शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी, जारी होने के बाद 13 मई 2020 को प्रदेश सरकार ने शासनादेश जारी करके तो ये चीजें उत्तर प्रदेश में लागू हो चुकी हैं, इनका कहना है, और ईडब्ल्यूएस का जो रिजर्वेशन है वो देना चाहिए। इसी तरीके से एक या दो दिन में जो एक आलोक मिश्रा एडवोकेट हैं वो भी केस दाखिल करने वाले हैं ओवरलैपिंग को लेकर के, और शायद इसी वजह से उत्तर प्रदेश में कोई भर्ती नहीं हो पाती है, भर्तियां जो है अदालत की चौखट पर पड़ी रहती हैं। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रतियोगी छात्र जो संगठन है उनका एक बड़ा आरोप है। जिस तरीके से बीडीओ के पदों को प्रतिनियुक्ति के माध्यम से भरा जा रहा है उनकी सीधी भर्ती नहीं होती है, इसमें आरक्षण इत्यादि की अवहेलना होती है। उसी तरीके से जो बीएसए का पद होता है उसमें भी छेड़छाड़ हो रही है। एक एक बीएसए को कई जिलों का प्रभार दिया जा रहा है और इसकी कोई जानकारी नहीं दी जा रही है कि बीएसए के कितने पद रिक्त हैं। यहाँ पर लिखा है कि प्रतियोगी छात्रों को नौकरी पाने के लिए परीक्षा देने के साथ साथ रिक्त पदों को भर्ती में शामिल कराने के लिए लंबी जद्दोजहद करनी पड़ रही है। प्रतियोगियों को जानकारी मिली है कि बीडीओ की तरह बीएसए यानी बेसिक शिक्षा अधिकारियों के रिक्त पदों को भी पीसीएस भर्ती में शामिल नहीं किया जा रहा है। रिक्त पदों का प्रभार दूसरे बीएसए से को देकर के काम चलाया जा रहा है। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी अवनीश पांडे ने आरटीआई के तहत मई 2018 में बीएसए के रिक्त पदों की जानकारी लेने का प्रयास शुरू किया था और उन्हें यह जानकारी अभी तक नहीं दी गई है।
लिखा है 29 मई 2018 को उन्होंने बेसिक शिक्षा विभाग के सचिव से आरटीआई के तहत जानकारी मांगी थी कि प्रदेश में बीएसए के कुल कितने पद हैं और वर्तमान में कितने कार्यरत हैं। उन्होंने उन्होंने ऐसे बीएसए के नाम भी मांगे थे जिनके पास एक से अधिक जिलों का प्रभार है। साथ ही ये पूछा था कि कितने ऐसे बीएसए हैं जो तीन सालों से एक ही जिले में तैनात हैं। और यहाँ पर लिखा है कि निर्धारित अवधि में जानकारी न मिलने पर अवनीश ने 13 नवंबर 2018 को प्रथम और 5 मार्च 2019 को द्वितीय अपील की, फिर भी उन्हें जानकारी नहीं दी गई। सितंबर 2019 में अवनीश ने राज्य सूचना आयोग में अपील की। सितंबर और फरवरी 2020 में आयोग में हुई सुनवाई के बाद भी अवनीश को अभी तक ये जानकारी नहीं मिल सकी है। अवनीश का आरोप है कि सूचना छिपाने का सीधा मतलब होता है कि प्रतियोगी छात्रों को जो जानकारी मिली है वह सही है और बीडीओ की तरह बीएसए के पद भी रिक्त रखकर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। उन्होंने सीएम से इस मामले में हस्तक्षेप करते हुए एक पत्र भेजा है। विद्यार्थियों का ये आरोप है और विद्यार्थी ये बात मान रहे हैं कि जिन जो भी पद हैं मलाईदार, उन पदों में इस तरीके की जो कार्रवाई है वो जानबूझकर की जा रही है। बीडीओ बीडीओ के जो पद हैं उनको 336 पद थे, अभी एक मामला आया था सामने, और उन पदों को भी किसी तरीके से काम चलाया जा रहा है। एक एक बीडीओ को कई जिलों का प्रभार दिया जा रहा है, कई विभाग दिए जा रहे हैं, कई ब्लॉक दिए जा रहे हैं। इसी तरीके से बीएसए के जो पोस्ट है उसमें भी यही हो रहा है। और जो भी इस तरीके से नियुक्ति होती है, चाहे वो प्रतिनियुक्ति के माध्यम से हो या अतिरिक्त प्रभार के माध्यम से हो, इस तरीके की प्रतिनियुक्ति में जो कार्य क्षमता होती है वो कम हो जाती है और भ्रष्टाचार को का जो है जम करके बढ़ावा मिलता है। और जानकारों को ये मानना है कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे पद रिक्त हैं और जानबूझ करके इन पदों को रिक्त रखा जाता है। और यही कारण शायद कि पीसीएस में लगभग केवल 200 पदों का विज्ञापन आता है। अगली सूचना है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। लिखा है एलटी ग्रेड के सभी चयनितों की नियुक्ति का रास्ता साफ। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत तेरह विषयों में चयनित सभी अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। एलटी ग्रेड समर्थक मोर्चा के संयोजक विक्की खान का दावा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने संस्कृत महिला एवं पुरुष के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें भी नियुक्ति के साथ संस्तुति के साथ निदेशालय भेज दी गई हैं और इस तरह अब तक तेरह विषयों के परिणाम में चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। अब हिंदी और सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट बाकी रह गया है, जो पेपर लीक विवाद में फंसा हुआ है। हिंदी और एलटी ग्रेड के जो शिक्षक हैं उसमें चौदह सौ तैंतीस और अठारह सौ चौवन पदों पर भर्ती होनी है। हिंदी में चौदह सौ तैंतीस और सोशल में अठारह सौ चौवन। तो और इसी के बाद में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक और सूचना है, लिखा स्क्रीनिंग परीक्षा का परिणाम घोषित, प्रवक्ता जीआईसी चार साल बाद आया परिणाम, बारह विषयों में अंठावन पदों पर होनी है भर्ती। इसके बारे में मैंने कल ही आप लोगों को बता दिया था। विद्यार्थी वेबसाइट पर जाकर के अपना परिणाम देख सकते हैं और जो प्रपत्र दिए गए हैं वो वहां पर जमा करना है। एक और सूचना है विद्यार्थियों के लिए, लिखा एक साथ दो डिग्री कोर्स करने की होगी छूट। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने एक ही विधा या दो अलग-अलग विधाओं में एक साथ दो डिग्री कोर्स करने के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है।
इससे जल्द ही छात्र एक साथ दो डिग्री कोर्स की पढ़ाई कर सकेंगे। हालाँकि इसमें से एक कोर्स नियमित पाठ्यक्रम के तहत होगा तो दूसरा degree course online distant learning course के ज़रिए किया जा सकेगा। यूजीसी के सचिव रजनीश जैन ने गुरुवार को बताया कि भारत में छात्रों को दो डिग्री कोर्स एक साथ करने की इजाज़त देने का प्रस्ताव को हाल ही में आयोग की एक बैठक में मंजूर किया गया है। उन्होंने बताया कि इस संबंध में जल्द ही एक अधिसूचना जारी की जाएगी। यूजीसी ने इस संबंध में पिछले साल वाइस चेयरमैन भूषण पटवर्धन की अध्यक्षता में एक पैनल का गठन किया है। एक ही विश्वविद्यालय या अलग अलग विश्वविद्यालयों या संस्थाओं से विद्यार्थी इस तरीके का कोर्स कर सकेंगे। इसके बाद में अगली सूचना है R O A R O document verification 2017 की। लिखा, उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयोग ने आर ओ ए आर ओ 2017 के चयनितों में केवल तेरह फ़ीसदी अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन का कार्यक्रम जारी किया। बाकी अभ्यर्थियों को अपनी बारी आने का इंतज़ार है। आयोग 27 एवं 28 मई को केवल उन चयनित अभ्यर्थियों के अभिलेखों का सत्यापन करेगा जिनका चयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और राजस्व परिषद के लिए हुआ है। यहाँ पर एक चीज़ और लिखी हुई है कि सत्यापन से वंचित होने पर एक अन्य अवसर, अगर कोई विद्यार्थी अभी लोक सेवा आयोग नहीं आ पाता है किसी कारण से तो उसको अभी एक मौका और दिया जाएगा। और अगर किसी की तबीयत सही नहीं है तो उसका सत्यापन नहीं होगा। लिखा, खांसी जुकाम वालों का सत्यापन नहीं होगा। आयोग के सचिव के अनुसार जिन अभ्यर्थियों को खांसी, जुकाम या अन्य कोई बीमारी है, वे सत्यापन के लिए न आए, ऐसे अभ्यर्थियों को अन्य अवसर दिया जाएगा। सभी अभ्यर्थियों को मास्क पहनकर के आना अनिवार्य है। एक और सूचना है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। आवेदन में चूँकि संशोधन का मौका नहीं दिया गया है, बहुत सारे विद्यार्थियों ने आवेदन में कुछ गलती कर दी है, खासतौर से अंकों को लेकर के, इसलिए विद्यार्थियों ने ये प्रदर्शन किया है। लिखा है, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों ने सरकार से आवेदन में हुई त्रुटि सुधारने का मौका नहीं देने की मांग की है। अभ्यर्थियों ने मांग को लेकर के बृहस्पतिवार को यहाँ बेसिक शिक्षा निदेशालय पर प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना है कि संशोधन का मौका नहीं मिलने पर मानवीय तथा सर्वर डाउन होने से होने वाली त्रुटियों से योग्य अभ्यर्थी वंचित रह सकते हैं। कुछ अभ्यर्थियों ने क्रमांक के स्थान पर रोल नंबर और रोल नंबर के स्थान पर क्रमांक डाल दिया है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।